ये लोगसभा चुनाव को लेकर 36 गड़ में सियासी पारा चड़ा हुआ है और इस बीश केल मंतरी टंकराम वर्मा ने एंटी टीवी से बादशीत की जिसमें उन्होंने 36 गड़ की सभी 11 सीटे जीतने की बात कही इसके साथ ही कॉंग्रेसियों के बीजेपी में शामिल होने प बस्तर दौरा हुआ है अब राहूल गांधी उनके पीछे पीछे आ रहे हैं तो क्या लगता है कि जो समीकरन बन रहे हैं मोदी जी के दौरी के बाद क्या इस्थितियां दिख रही है अभी और राहूल गांधी आएंगे देखिए पहले ही लोग मांसिक्ता बना लिये हैं कि नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधान मंत्री बनाना है ये मांसिक्ता क्योल प्रदेश में पूरे हिंदुस्तान में है और इस बार हमारे मुख्य मंत्री मानि विश्नोदेव साय जी के नेत्रित में चुनाव लड़ हैं 11 से 11 सिटे जी जीतेंगे नरेंद्र मोदी जी की गारेंटी और विश्नोदाय साय जी का सुसासन एक चर्चा और भी है चात्रिसगर की सियासत में ऐसा क्या जरूरत तान पड़ी है कि भारती जन्ता पार्टी कॉंग्रेस के सभी निताओं को पार्टी में सामिल करा रही बड़े बड़े निता आ रहे हैं कार करता आ रहे हैं और टिकेट भी देते रही हैं देखिए भारती जन्ता पार्टी बुला नहीं रही हैं कांग्रेस की लोग माननी नरेंद्र मोदी जी और हमारे माननी विश्नोद्य साय जी के नित्रित उसे प्रभावित हो करके उन लो को कुई ऐसे संदेच लग रहा हो कहीं टक्कर की सतिती affinityesus को पर महसूस हो रही है कि निक हैं मैं महसूस निकियों कि कहीं पर बहुत टक्कर है कसा कसी चल रही है ऐसा नहीं है आसानी से जितेंगे भाजपफा कहते है के राहुल गांदी जहाँ जाते हैं भारती जन्ता पारटी को वहाँ पर फाएदा होता है तो आप की पारटी और है वहाँ चाहेंगे कि 36 गल में राहुल गांदी कौन सी सीछेर में अजाए वह चहां भी चल जाए वह कहां जाएंगे वह तैग करेंगे बाकर जीतना तो हमारे लच्छ है जीत करके आएंगे सब हमारे संसद लोग हमारी साथ तंकराम वर्मा जी थे उन्होंने कई मुद्दों पर बात की और उन्होंने ये साफ कहा कि मोदीजी के चहरे पर और 36 गड़ की 11 में 11 लोग सबसीटें बीजीपी जीतेगी राइपोर से जुल्षे कारली एंटिटी के लिए